अगर मैं अपनी आखे बंद करके यहां बैठूँ और कोई इस हॉल में आये तो मैं बता दूँगा कि किस तरह का व्यक्ति आया है आप देखेंगे कि जब आप इस तरह बैठते हैं तो आपका दिमाग बहतर काम करेगा सच में अगर आप मानव शरीर को भीतर से जानते हैं आप खुद इस पर गौर कीजिए देखें कि जब आपके पेट में खाना होता है तो आपका शरीर कैसा महसूस करता है और जब पेट खाली होता है तब शरीर कैसा महसूस करता है आप पाएंगे कि आपका शरीर और दिमाग सबसे अच्छी तरह तब काम करते हैं जब आपका पेट खाली होता है अगर लगातार आपके पाचन तंतर में खाना पचता रहता है तो स्वाभाविक है कि उर्जा की कुछ मात्रा उसमें लगी रहेगी तो आपका दिमाग और शरीर दोनों ही अपनी पूरी ख्रमता पर काम नहीं कर पाएंगे अगर आप अपनी पूरी ख्रमता तक महुचना चाहते हैं तो आपका अपने शरीर और उसके मेटबॉलिजम को इस तरह रखना होगा कि जो भी आप खाएं, चाहे जो भी खाएं डेर से ढ़ाई घंटे के अंदर आपका पेट खाली हो जाना चाहिए योग में इस चीज़ पर हमेशा जोर दिया जाता है कि डेर से दो घंटे के अंदर आपका पेट खाली हो जाना चाहिए पेट खाली होने का मतलब भूख नहीं होता जब उर्जा का स्तर नीचे गिरता है सिर्फ तभी आपको भूख लगती है नहीं तो वैसे पेट खाली होना चाहिए इस कोने में पत्थरों से बना एक मंडप है एक पविलियन जहां हमने आपके लिए एक आदर्श आफिस सेट कर रखा है कुर्सियों का लेवल नीचे है, टेबल का लेवल नीचे है आप देखेंगे कि जब आप इस तरह बैठते हैं तब आपका दिमाग बहतर काम करता है सच में मैं किसी चीज़ पर बोल नहीं सकता या उसमें जा नहीं सकता जब तक पाल्थी न लगाऊ कम से कम एक पैर तो मुड़ा हुआ होना चाहिए नहीं तो मुझे फर्क समझ आता है कि मेरा दिमाग कैसे काम करेगा अगर आपको ये फर्क नहीं पता कि कब ये काम कर रहा है और कब नहीं तो आप एक गंबीर समस्या है बस पाल्थी लगा कर कुछ समय बैठ कर देखिए रीड को सीधा रखे अच्छाना जानने के आपकी क्षमता मैं आपको बता रहा हूँ अगर मैं आखे बंद करके यहां बैठू और कोई हॉल में अंदर आए तो मैं आपको बता दूँगा कि किस तरह का व्यक्ति आया है अरे सद्गुरू आप तो एक महान योगी हैं बात वो नहीं है आपके घर के कुट्टे को भी यह पता होता है है कि नहीं हाँ या ना आपका कुट्टा सोफे के नीचे बैठा हुआ है अगर कोई में गेट पर आता है उसे पता है कि कौन है हाँ या ना जो कुट्टा जान लेता है आप नहीं जान सकते नहीं मैं आपको यह बताना चाह रहा हूँ कि क्रमिक विकास की पूरी प्रक्रिया एक अमीबा से लेकर एक इन्सान तक की असल में ज्यादा जटिल और उनणत नियोरोलोजिकल सिस्टम की है है कि नहीं? हाँ या ना एक इन्सान के रूप में आपके पास सबसे उनणत नियोरोलोजिकल सिस्टम है अगर एक कुट्टा भाप लेता है तो आप भी भाप सकते हैं बात बस इतनी है कि आप हर समय विचारों की उलजन में रहते हैं क्योंकि ध्यान देने की क्षमता जा चुकी है ज्यादा तर लोगों में क्योंकि वो अपनी स्क्रीन पर तरह तरह की रंगीन चीजें और वो सब देखते रहते हैं तो उन्होंने ये क्षमता खो दिये। तो एक चीज है ध्यान देने की इस क्षमता को वापस लाना। योग का हर आयाम आपके ध्यान के स्तर को इतना उचा उठाने के लिए है कि यहाँ जो कुछ भी है आप उससे ना चुकें। सब कुछ आपके अनुभव में होना चाहिए। सिर्फ तभी आप खुद को एक संपूर्ण इंसान कह सकते हैं। ध्यान ना दे पानी की कमी को किसी योगिता की तरह लेकर मत चलिए। कोई भी चीज आपको उतनी ही परिणाम देती है जितना आप उस पर ध्यान देते हैं। इस संदर्ब में सांस एक बहतरीन साधन है ध्यान देने के अभ्यास के लिए। ध्यान किसी विशेश उद्देश्य के लिए नहीं बस यूँ ही ध्यान देने की क्षमता। चाहे आप एक कलाकार हों, वैग्यानिक हों, अध्यात्म की ओर मुड़े हों, बिजनस्मेन हों या बस आप जीवन जी रहे हों। आपके परिवार की बात हो, आपका प्रेम, आपकी खुशी, ये सब आपको परिणाम के वल तभी देते हैं, जब आप उन पर परियाप्त ध्यान देते हैं। एक इंसान का ध्यान ब्रह्मान में कोई भी द्वार खोल सकता है। पर बिना किसी उदेश्य के ध्यान देना, नतीजों का हिसाब किताब किये बिना, बस यूँ ही ध्यान शील होना, जीवन शक्ती को ही ध्यान की प्रक्रिया बना लेना। आपका ध्यान सिर्फ आपके मन से हो सकता है या फिर आप अपने पूरे शरीर को ही ध्यान में लगा सकते हैं अगर आप यë समझना चाहते हैं अगर आप एक टाइगर को या तेंदुए या चीते को शिकार के लिए घात लगाये देखें तो आप देखेंगे कि वो सिर्फ मानसिक स्तर से ध्यान नहीं दे रहा उसका पूरा शरीर ध्यान दे रहा है केंद्रित है, उर्जाएं केंद्रित है तो अगर आप अपने शरीर, अपनी उर्जा को अपने मानसिक ध्यान में शामिल कर लें तो अचानक से ये ध्यान एक जबरदस ताकत बन जाता है जो आपके जीवन में कई पहलूओं को आपके लिए खोल देगा जीवन आपको सिर्फ उस हद तक परिणाम देता है जितनी शक्ती से आपमें ध्यान देने की क्षमता है इनसान के ध्यान की शक्ती एक अविश्वस्नी ताकत है आपको ये सीखना चाहिए कि आवश्चक अभ्यास से इस ताकत को कैसे खोला जाए अपने भले के लिए और सब के भले के लिए आप सभी मेरे सद्बुद बरतन पर ध्यान दीजिए प्लीज ध्यान दीजिए प्लीज अभी इसे करिए आपका ध्यान इस बरतन से हटना नहीं चाहिए बस बस ध्यान दीजिए कितना सुन्दर बरतन है प्लीज तो अब मेरे बोलते बोलते देखिए आप बरतन के साथ नहीं रह पा रहे हैं एक पल और फिर ओके ऐसे नहीं, मान लीजे, आपको इस बर्तन से प्यार हो गया अब अगर मैं इसे छुपाऊं, तो आप इसे देखना चाहेंगे बर्तन चाहे कहीं चला जाए, आपके मन में वो छाया ही रहेगा अब आपका मन इस तरह है, क्योंकि आप भावनाओं से इस से जुड़ गये आपको बर्तन से प्यार हो गया, और अब आपका मन लगातार इसमें लगा रहता है तो इसी को भक्ती कहते हैं, ये ध्यान देने का एक शक्तिशाली तरीका है ध्यान देने का एक सहज और आनंद भरा तरीका अगर आप किसी चीज़ पर फोकस करने की कोशिश करें, तो आपको सरदर्ध हो जाएगा पर अगर आप किसी चीज़ से प्यार करने लगें, तो आपका उस पर सौ प्रतिशत फोकस तो रहेगा ही और आपको सरदर्द नहीं होगा, आप पर्मानंद में रहेंगे ये मन को इस्थमाल करने का ज्यादा समझदारी भरा तरीका है बजाए उसके जिसे लोग दिमागी बुद्धी के रूप में जानते हैं एक भक्त के जीवन की एक अलगी समझ होती है ये बुद्धी मत्ता का एक अलग आयाम है जहां वो उन चीजों तक पहुँच सकता है जिसकी दूसरे कलपना भी नहीं कर सकते सहज़ता से, खुशी से क्योंकि वो भावनाओं से शामिल है उसका ध्यान बिलकुल पूर्ण है और आप जिस पर भी ध्यान देते हैं अगर आपका ध्यान पूर्ण है तो जीवन का वो आयाम निश्चत ही खुलेगा वो परिणाम जरूर देगा दूसरा रास्ता नहीं है क्योंकि झाले नहीं है